चलिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 6.11, ओल्ड बुक के हिसाब से 10.11 कन्वर्जन का क्वेश्चन है ये, ठीक है। देखते हैं क्या होता है। पहला पार्ट, इसका फर्स्ट पार्ट थोड़ा डिफरेंट टाइप का है। फर्स्ट पार्ट कह रहा है ethanol to but one yne, ethanol C H three C H two O H, ethanol से जाना है but one yne, but one yne का मतलब हो गया C H three C H two C H two C triple bond C H. Ethanol से ब्यूट वन आयन जाना है। ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है। इसको बेसिकली हम करते क्या है तो ज़रा देखिए, इसमें सबसे पहले जो इथेनॉल है उसको हेलो अल्केन में कन्वर्ट कर लो आप। जैसे C H three C H two O H, हमने एस ओ सी एल टू ले लिया, एस ओ सी एल टू के साथ रिएक्शन करा करके ओ एच की जगह सी एल आ जाएगा, C H three C H two C L, right. <coughs> अब <coughs> अलग से हमने इथाइन ले लिया, इथाइन, इसका रिएक्शन हमने करा दिया सोडियम के साथ या N A N H two के साथ, N A N H two liquid ammonia के प्रेजेंस में। तो N A N H two liquid ammonia के प्रेजेंस में अगर हम इसका रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ एसिडिक हाइड्रोजन होता है, H की जगह Na आ जाएगा। तो कोई सा भी मान लो हमने लेफ्ट का निकाल दिया, H की जगह Na, Na C triple bond C H, ये एक्चुअली में होता है आयनिक बॉन्ड, राइट। अब ये जो दोनों के प्रोडक्ट्स निकले हैं इन दोनों को आपस में हम रिएक्शन करा देते हैं, तो C H three C H two C L plus N A C triple bond C H, जब इसका रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये एन ए सी एल बाहर निकलेगा और आपस में अटैच हो जाएंगे ये, तो प्रोडक्ट बनेगा C H three C H two C triple bond C H, और यही है ब्यूट वन आइन, यही हमें लाना था, ब्यूट वन आइन कहाँ से, तो इथेनॉल से, करेक्ट है। तो ये था फर्स्ट पार्ट। चलिए नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट कहता है ethane to bromo ethene. Ethane, ethane से इथेन हो गया, इथेन से हमें जाना है कहाँ पे, ब्रोमोइथीन। ब्रोमोइथीन हो गया, बेसिकली इथीन होता है C H two double bond C H two, इसमें एक H की जगह एक ब्रोमीन आ गया, यानी इथेन से ब्रोमोइथीन जाना है हमें। तो इथेन से ब्रोमोइथीन जाने के लिए बेसिकली क्या करेंगे जरा हम देखते हैं यहाँ पे। तो इसमें पहले हम क्या करते हैं, इसका सनलाइट के प्रेजेंस में रिएक्शन, मान लो बी आर टू के साथ सनलाइट या फिर एच न्यू लिख देते हैं, ठीक है। तो इसके H की जगह बी आर आ जाएगा, फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन होता है ये, C H three C H two B R आ गया। <coughs> अब हम <coughs> अब हम क्या करेंगे, alcoholic KOH heat, alcoholic KOH heat करेंगे तो डीहाइड्रोहेलोजिनेशन होगा। यहां से इस कार्बन से ब्रोमो, लेफ्ट वाले कार्बन से H, यानी HBr निकल जाएगा और ये बन जाएगा CH2 double bond CH2 ethene, right ना। अब हम इथीन पे क्या करेंगे, फिर से ब्रोमीन का एडिशन करेंगे CCl4 के प्रेजेंस में, तो डबल बॉन्ड के दोनों साइड एक एक ब्रोमीन अटैच हो जाएगा, यानी CH2 single bond CH2 दोनों पे एक एक ब्रोमीन आ गया, ठीक है। अब ये विसिनल डाइब्रोमाइड बन गया। अब यहां पर क्या करेंगे, हमें एक HBr निकालना है बेसिकली यहां पे, तो फिर से हम ले लेंगे अल्कोहलिक KOH हीट। यहां वापस फिर से अगर हम अल्कोहलिक KOH हीट लेते हैं, अल्कोहलिक KOH हीट, तो एक HBr निकलेगा, है ना। तो माना हमने लेफ्ट से ब्रोमीन, राइट से H निकाला, HBr निकला, तो ये प्रोडक्ट आ गया, करेक्ट ना। तो इस तरह से हमारा ये सेकंड पार्ट था, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं हम थर्ड पार्ट की। थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट कहता है क्वेश्चन प्रोपीन टू वन नाइट्रोप्रोपेन। कहां जाना है, जो क्वेश्चन है प्रोपीन टू वन नाइट्रोप्रोपेन, यानी प्रोपीन हो गया C H three C H double bond C H two, यहां से जाना है one nitropropane C H three C H two C H two N O two, ठीक है। तो प्रोपीन से वन नाइट्रोप्रोपीन जाना है। देखिए जरा वन पे NO2 लाना है, तो हम एक रिएक्शन हमने पढ़ा हुआ है, कोई भी जो RX है, है ना, RX का रिएक्शन अगर हम AgNO2 के साथ लेते हैं, ठीक है, तो सब्स्टिट्यूशन हो जाता है, X की जगह NO2 आ जाता है, ऐसा हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, पहले हैलो में कन्वर्ट करते हैं, वन नंबर पे क्लोरो या ब्रोमो लाते हैं। बेसिकली वन नंबर पे लाना पड़ेगा तो हमें ब्रोमो लाना पड़ेगा, HBr का एंटी मार्कोवनिकोव एडिशन कर देते हैं। Anti Markovnikov addition only HBr के साथ होता है। HBr किसके प्रेजेंस में, पेरोक्साइड के प्रेजेंस में, तो वन पे ब्रोमो आ जाएगा, तो C H three C H two C H two B R, correct है। इसके बाद <laughs> डायरेक्ट AgNO2 सब्स्टिट्यूशन, ब्रोमो की जगह NO2 आ जाएगा, करेक्ट है। ये हमारा थर्ड पार्ट था। चलिए फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट है हमारा। फोर्थ पार्ट क्या कहता है, फोर्थ पार्ट कहता है toluene to benzyl alcohol, toluene, toluene to बेंजाइल अल्कोहल। टॉल्यूइन होता है बेंजीन के ऊपर C H three, benzyl alcohol होता है बेंजीन के नेक्स्ट कार, कार्बन को बेंजाइल कार्बन कहते हैं, इससे OH अटैच्ड है, बेंजाइल अल्कोहल। बड़ा ही सिंपल है, जरा देखते हैं क्या होता है। इसका हम क्या करते हैं, मान लो क्लोरीन या ब्रोमीन के साथ सनलाइट के प्रेजेंस में, तो इसके एक H की जगह Cl आ जाएगा, तो ये बन जाएगा C H two C L। अब डायरेक्ट सिंपल हमने पढ़ा हुआ है एक्वस KOH हीट। अगर हम एक्वस KOH हीट लेते हैं या एक्वस NaOH हीट लेते हैं तो सब्स्टिट्यूशन होता है, Cl की जगह OH आ जाएगा, हेलो की जगह OH आ जाएगा। लेकिन यही अगर हम अल्कोहलिक KOH हीट लेते हैं तो एलिमिनेशन होता है, ठीक ना। तो यहाँ पे एक्वस KOH हीट लेंगे, Cl की जगह OH आ गया। ये हमारा फोर्थ पार्ट था। Next fifth part, fifth part है propene to propyne. Propene to propyne यानी प्रोपीन हो गया C H three C H double bond C H two, यहां से प्रोपाइन जाना है C H three C triple bond C H. कहां से जाना है? प्रोपीन से प्रोपाइन। तो जरा देखते हैं क्या होता है, कैसे करेंगे हम प्रोपीन टू प्रोपाइन के लिए, ठीक ना। तो पहला स्टेप यहां पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहां पे प्रोपीन से प्रोपाइन जाने के लिए दो ब्रोमीन का एडिशन करवा देते हैं, Br2, और ये होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड सॉल्वेंट होता है इसके प्रेजेंस में, तो बन जाएगा C H three C H C H two, यहाँ पे ब्रोमीन, यहाँ पे ब्रोमीन, ठीक है। अब जरा गौर से आप देखो, अगर हमने ये कर दिया, हम दो स्टेप्स में, पहले स्टेप में क्या करेंगे, हमने लिया alcoholic KOH heat, alcoholic KOH heat, तो क्या होगा, HBr निकलेगा। तो माना एक कार्बन से दोनों में से एक किसी लेफ्ट वाले एक कार्बन से H, एक कार्बन से ब्रोमीन अटैच निकाल दिया हमने, तो प्रोडक्ट बना C H three C H bromine, एक मिनट, हमने मान लो इधर से H निकाला तो डबल बॉन्ड, फिर उसके बाद इधर से Br है यानी CHBr, ठीक है। एक सेकेंड, यहां से तो ब्रोमीन निकाला, ये CH2 रह गया, ठीक है। अब फिर से क्या करेंगे, फिर से अल्कोहलिक KOH हीट लेंगे तो एक और HBr, इधर से H इधर से Br, तो फिर ये ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा। लेकिन सेकंड स्टेप में जब हम अल्कोहलिक KOH हीट लेते हैं तो ये एलिमिनेशन ठीक से नहीं हो पाता, इसके लिए हमें NaNH2 लिक्विड अमोनिया लेना पड़ता है। इसके लिए हमने लेंगे NaNH2 लिक्विड अमोनिया के प्रेजेंस में। तो NaNH2 लिक्विड अमोनिया लेंगे तो यहाँ पे एक HBr निकल जाएगा फिर से वापस, है ना, और वो प्रोडक्ट हमारा बन जाएगा, करेक्ट है। तो ये हमारा फिफ्थ पार्ट था। चलिए इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं सिक्स्थ पार्ट।
सिक्स्थ पार्ट जो है, सिक्स्थ पार्ट कहता है ethanol to ethyl fluoride, ethanol, ethanol to ethyl fluoride, ठीक है। इथेनॉल हो गया C H three C H two O H, यहाँ से जाना है C H three C H two F fluoride. देखिए बहुत ही सिंपल, S O C L two ले लेते हैं, ओ एच की जगह सी एल आ जाएगा, C H three C H two C L, and हम कर देंगे फिंकेलस्टीन रिएक्शन। आपने सॉरी श्वार्ट्स रिएक्शन आपने पढ़ा हुआ है ए जी एफ के साथ, this is Swarts reaction. Swarts reaction करेंगे तो क्लोरो की जगह फ्लोरो आ जाता है, ये आपने पढ़ा हुआ है, करेक्ट है। चलिए ये सिक्स पार्ट था, नेक्स्ट है seventh, seventh part. Seventh part है आपका, ये है सेवेंथ पार्ट, ब्रोमोमीथेन से propanone, bromomethane C H three B R, यहां से propanone, propanone is C H three C double bond O C H three. Bromomethane से प्रोपेनोन जाना है। अब जरा गौर से देखिए कि क्या हो रहा है यहां पे। अब यहां पे हो रहा है कि एक कार्बन भी इंक्रीज कर रहा है, तो जब भी कोई कार्बन इंक्रीज करता है तो या तो हम KCN वगैरह लेते हैं या ग्रिग्नार्ड एजेंट वगैरह के थ्रू जा सकते हैं। यहाँ पे हम ग्रिग्नार्ड एजेंट के थ्रू चले जाते हैं। पहले RX को RMgX बना देते हैं, ग्रिग्नार्ड एजेंट बना देते हैं Mg के साथ ड्राई ईथर के प्रेजेंस में, तो C H three M G B R बन जाएगा। और ग्रिग्नार्ड एजेंट का रिएक्शन पता है, ग्रिग्नार्ड एजेंट का रिएक्शन अगर हम करते हैं किसके साथ, अल्डिहाइड या कीटोन किसी के साथ रिएक्शन, जैसे मान लो यहां पे हमने इथेनल के साथ कर दिया, H C double bond O C H three, ethanal, उल्टा भी लिख सकते थे इसको इथेनल के साथ। तो यहां पे क्या होता है, यहां पे होता है क्या, जो C double bond O group होता है उसका सिंगल बॉन्ड, वो सिंगल बॉन्ड OH बन जाता है, एंड इसी के कार्बन से ग्रिग्नार्ड एजेंट का आर अटैच होता है, साथ में हाइड्रोलिसिस भी करते हैं, साथ में हम हाइड्रोलिसिस भी करते हैं। तो होता क्या है, ये प्रोडक्ट बनेगा, देखो यहां पे सी एच थ्री ये अटैच हुआ इसके कार्बन से, सी सी एच इसी के कार्बन से, है ना, ये सी एच थ्री अटैच हो गया और साथ में ये सिंगल बॉन्ड ओ एच बन जाता है, और इधर तो सी एच थ्री है ही। गौर से देखिए, C H three C double bond O C H three, C double bond O बन गया single bond O H, and इसी के कार्बन से ग्रिग्नार्ड एजेंट का आर अटैच हो गया और ये बन गया प्रोपेन टू ऑल। अब इसको कर देंगे हम ऑक्सीडाइज, कैसे, टू डिग्री अल्कोहल कीटोन में कन्वर्ट होगा, mild oxidising agent anhydrous C R O three ले सकते हैं या फिर पीसीसी भी ले सकते हैं। तो ये आ जाएगा हमारा, ये हमारा था सेवेंथ पार्ट। चलिए एट्थ, एट्थ पार्ट है हमारा एट्थ पार्ट क्वेश्चन कहता है, eighth but one ene to but two ene, but one ene से जाना है ब्यूट टू ईन, यानी C H three C H two C H double bond C H two, but one ene हो गया, C H three C H double bond C H C H three, but one ene से ब्यूट टू ईन जाना है। बस बहुत ही सिंपल। एच बी आर का एडिशन करा दो, मार्कोवनिकोव एडिशन, अगर हम पेरोक्साइड नहीं लेते हैं तो मार्कोवनिकोव एडिशन आता है, टू पे ब्रोमो आ जाएगा, C H three C H two C H B R C H three. अब इसका फिर एलिमिनेशन कर देंगे हम, alcoholic K O H heat, alcoholic K O H heat करेंगे तो यहाँ पे एच बी आर निकल जाएगा, यानी बीच वाले कार्बन से ब्रोमो, बगल वाले से एच और बीच में double bond, but two ene बन जाएगा। करेक्ट है। एट्थ, नाइन्थ, नाइन्थ पे चलते हैं। नाइन्थ क्या कहता है? <coughs> नाइन्थ है वन क्लोरोब्यूटेन से एन ऑक्टेन, वन क्लोरोब्यूटेन, वन क्लोरोब्यूटेन से जाना है एन ऑक्टेन, एन ऑक्टेन। बहुत ही सिंपल, यानी one chlorobutane C H three C H two C H two C H two C L, यहाँ से एन ऑक्टेन जाना है, सी एच थ्री मतलब नॉर्मल स्ट्रेट लाइन का octane, C H three C H two C H two C H two, चार कार्बन हो गए, C H two C H two C H two C H three, N octane, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। गौर से देखिए नंबर ऑफ कार्बन डबल हो रहा है, हेलो अल्केन है, ये डायरेक्ट वुर्ट्ज रिएक्शन है, हमें कुछ नहीं करना, सिंगल स्टेप, सोडियम के साथ ड्राई ईथर, बस। <laughs> ये डायरेक्ट वुर्ट्ज रिएक्शन है, नाइन्थ पार्ट था ये। चलिए नेक्स्ट है last part, tenth part. Tenth part देखते हैं क्या कहता है। टेंथ पार्ट है आपका, वो क्वेश्चन है benzene to biphenyl, benzene to biphenyl, benzene तो ये हुआ स्ट्रक्चर, यहां से बाईफिनाइल जाना है, बाईफिनाइल एक्चुअली में ये स्ट्रक्चर होता है, यहां दो बेंजीन आपस में अटैच रहते हैं, तो आपको दिखने से लग रहा होगा ये फिटिग रिएक्शन हो सकता है, है ना, बट उसके लिए हेलो एरीन होना चाहिए, तो पहले हेलो ले आते हैं। हेलो क्या कैसे लाएंगे? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, कोई सा भी ले लो, C L two B R two, मान लो सी एल टू के साथ रिएक्शन, एनहाइड्रस F E C L three लेते हैं हम कैटलिस्ट, तो यहाँ पे क्लोरोबेंजीन इसी पोजीशन पे रखेंगे जिस पोजीशन पे हमने जोड़ रखा है, ये क्लोरोबेंजीन हुआ। अब इसी के दो मॉलिक्यूल्स लेते हैं, सोडियम ड्राई ईथर, डायरेक्ट आ जाएगा ये Na dry ether, Na dry ether, ये डायरेक्ट फिटिग रिएक्शन हो गया, क्लोरोबेंजीन बाइफिनाइल बन गया। करेक्ट है, ये था इसका last part. Correct, thank you.